हेलो मैं वाइटी फैमनी मैं साफिया जस्टिंज विस साफिया से तो यह मैंने लिया है 240 ग्राम का यह स्पॉंज यह जो है वेनिला स्पॉंज है और मुझे बनाना है इस्ट्रोबेरी फ्लेवर का केक सब्सक्राइब प्लिज अधैक कि प्रसाइब को सब сब्सक्राइबय चानल को जे मैं इस जो ऑग newly weo को प्राइब रेजी करूंगी श्सक्रेंट कर दीज में में कट कर दीं होता है । क 피부 कोता जब में केक सीख यही करने नहीं आता था लेकिन अब मुझे आ जाता है तो इसकी मैं चार लेयर करूँगी और चार लेयर करने के बाद मैं 1 by 1, 1 by 1 करकर जो है क्रीम डालूँगी लेकिन मैंने इस पांज एक दिन पहले बना रखा था तो मुझे लगा कि पानी स्प्रे करना चाहिए तो ये देखे मैंने चार लेयर कट कर लिया और मैंने लिया एक पॉंट का ये बेस और सबसे नीचे वाला लेयर मैं सबसे नीचे ही रखोंगे उसके बाद मैं पानी को स्प्रे करूंगे फिर मैंने लिया था क्रीम और क्रीम मैंने करीब एक दो गुंटे पहले मैंने बना कर रख दिया था जिस्करन से मेरी क्रीम काफे सठीफ तया और मुझे बनाने मंबरा मजा अ वारा तया तो फिर यह ट्रॉबेरी क्रॉश और यह मैं क्रीम डालने के बाद इसके उपर नोगी भी सका बाद मैं इसे पालेटश नाइफ से केक बनाना था और ये मुझे क्या होता ना ओपर से जब मैं से डगुरेट करते हूं तो ये ऑलरी क्रीमी I क्रीमी सा होता है तो उसके लिए नहीं करूंगी ये क्रम कोट करकर डायरेक्ट पस्टे मैं डिजाइनिक कर दो असके मैं रियर में क्रूस तालती जाओंगी और अब रहा है मेरा तीसरा लेयर और वैसिकली तो केक के टीन ही लेयर कटते है और यविशे किंड़ сдел के लिए UC para रभिर कर देती है और देखिए मैने क्रीम को और मैं अच्छे से सुप्रैट कर दूँगी गर्मी का टाइम है कामको मैं च्रीज करना होता और पिर से मैंने डाला यह जसा का लएर में स्ट्रोबेरि का टिस च्रॉबेरी है क्यिता हैं अब मेरा यह यह लास्ट वाला बाट जो की है। कि अचाहि मुझे काफी बसन दाया और सीमां में करेंगी 15 puisse अगर आप ग्रम कोट करके फ्रीज में रखते हैं तो जो है एक फाइनल टच देने में काफी अच्छा रहता है हमारी केक जो है फिशलती नहीं है वर्णा होते कहना है ठंड के टाइम में तो मैं डायर्क थी बना देती हूं कि ठंड के टाइम में क्रीम मेल्ट होने का कोई खत करते हैं कि मेरे की में बना कर करका है क्रीम कि लेंट करूंगी और एक वाइट करूंगी क्योंकि मुझे डॉल बनाना था और मैं प्रीफर कर रही थी डाय और वाइट का ही और एंटु नोजल से अगर मैं बनाती हूं तो मुझे काफी अच्छा लगा तुस्के लिए था राइट कलर के लिए जैल कलर परेक तो देखा तो तो दो नोजल नहीं क एक मेंने पहले ही मिला इन्टू नोजल उसे ही लिया और make तो मैं रेड कलर और वाइट कलर का एंटू नोजल से बनाती जाओंगी और यह के काफी एजी है जो बीगनर्स है वह काफी असानी से बना लेंगे जब मैं बना ली तो आप लोग भी बना लेंगे तो देखे मेरा पहला रोज खराब हो गया वाइट वाला उसके बाद मैं बन झाय बना लाइब काफी काम हो याला खराब कमैं जाप खराब कि मैं मॉल्ट जाया वाला आप गया het बना लेखे के आपश मैं भूल गई थी कि मुझे टॉपर भी लगाना है तो मैंने थोड़ा सा डाल गया था वाइट फिर मुझे याद है कि टॉपर लगाना फिर मैं टॉपर डाली यह टॉपर मैंने योड दुकान से मंगाया था यह ऐनलाइन पॉर्टल है जहां पर मैंने केक का समान खड़ीदा था तो और जब से यह मैं खड़ीदी हूं तब से मैं आज तक उसे यूज देहीं हूं यह फर्स टाइम है जिसमें यूज कर रही हूं तो मेरे पस्ट था यह जिसमें से बच गया है अब नो अब मैंने लिया मुझे काफी बशंद है और यह करना है यह केक जो है जहां में परहाती हूं वहीं से मुझे पास मोला लेकिन गैसे वह ऋगता है नहीं चैटेन अकर अौछ सही मुझे कैसा लगा देना तो मैं लगा देतی तो देखिया मैंने बटरफलाइ लगा दिया और यह मेरा केक है रेडी तो आप बटाइए कैसा लगा डॉल केक यह बच्ची के लिए था उन्होंने कहा था प्लेइन केक बनाने के लिए लेकिन मेरा खुद का था चलो कुछ अडिसनल करते हैं तो यह टॉपर से मैंने डॉल के कीजिए गा और तो और अगर आप मेरे चैनल पर न्यूँ है तो प्लीज मेरे चैनल को विजिट करिए गा और सब्सक्राइब कीजिए गा और क्या कहूं मैं बहुत ठकी हुई हूं आज ठीक है देखते रहिए बाई बाई थैंक्यू थैंक्स पर वाचिंग